नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी सीजीएल परीक्षा रद्द को लेकर ट्विटर अभियान एक्स पर कर रहा ट्रेंड। जेएसएससी सीजीएल परीक्षा में गड़बड़ी को लेकर छात्र संगठन लगातार आंदोलन पर हैं। वे लगातार परीक्षा रद्द कराने की मांग कर रहे हैं। शनिवार को छात्रों ने विभिन्न जिलों में मशाल जुलूस निकालकर प्रदर्शन किया। इसके बाद रविवार को छात्रों ने सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर कैंसिल जेएसएससी सीजीएल अभियान चलाया, जो एक्स पर ट्रेंड कर रहा है। बता दें, तीन लाख से अधिक लोगों ने इस पोस्ट को किया है। वहीं इसे लेकर नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी ने भी ट्वीट कर मुख्यमंत्री Hemant Soren से सवाल पूछा है। जैसे ही कैंसिल जेएसएससी सीजीएल ट्रेंड हुआ, अमर बाउरी ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने लिखा है कि चालीस हजार से अधिक पोस्ट के साथ पूरे देश में सातवें नंबर पर ट्रेंड कर रहा है कैंसिल जेएसएससी सीजीएल। उन्होंने आगे की पोस्ट में cm Hemant Soren से पूछा है कि मुख्यमंत्री जी से राज्य के युवा पूछ रहे हैं कि बेरोजगारी भत्ते का क्या हुआ, पाँच लाख नौकरियों का क्या हुआ, परीक्षा में हुई अनियमितताओं की जांच का क्या हुआ। वहीं कोचिंग संस्थान कैरियर फाउंडेशन के संस्थापक प्रकाश पोद्दार ने ट्वीट कर लिखा है कि जेएसएससी वाले साक्ष्य की मूल कॉपी मांगते हैं, मगर हमें इन पर भरोसा नहीं है, मूल्य साक्ष्य हम लोग कोर्ट में ही देंगे। पूर्व मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन की तबीयत बिगड़ी, जमशेदपुर टीएमएच में भर्ती। झारखंड के पूर्व सीएम चंपाई सोरेन की तबीयत अचानक से बिगड़ गई है। तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें जमशेदपुर के टाटा मेमोरियल अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वो साहेबगंज के भोगनाडीह जाने वाले थे, लेकिन तबीयत खराब होने की वजह से वे भोगनाडीह नहीं जा सके। बता दें, चंपाई सोरेन के अचानक अस्पताल में भर्ती होने के बाद उनके समर्थक स्वास्थ्य को लेकर चिंतित थे। इसके बाद चंपाई सोरेन ने सोशल मीडिया के माध्यम से जानकारी देते हुए बताया है कि वह स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों की वजह से आज वीरभूमि भोगनाडीह में आयोजित मांझी प्रगना महासम्मेलन में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से शामिल रहेंगे। उन्होंने कहा है कि डॉक्टरों के अनुसार चिंता की कोई खास बात नहीं है, मैं शीघ्र स्वस्थ होकर वापस अपने लोगों के बीच लौटूंगा। पूर्व सीएम चंपाई सोरेन सीएम पद से इस्तीफा देने के बाद बागी तेवर अपना लिए थे और बीजेपी में शामिल हो गए थे। इस दौरान वे बीजेपी के लिए जमकर प्रचार कर रहे हैं और हेमंत सरकार का विरोध कर रहे हैं। झारखंड को जल्द मिलेगा multi speciality hospital, CM Hemant आज रखेंगे आधारशिला। झारखंड के मरीजों को गंभीर बीमारियों के इलाज के लिए देश के दूसरे शहर के बड़े अस्पतालों के चक्कर काटने से मुक्ति मिलेगी। ऐसा हो सकता है स्वास्थ्य क्षेत्र में झारखंड सरकार के प्रयास और अपोलो हॉस्पिटल इंटरप्राइजेज के सौजन्य से। बता दें, अब वो दिन दूर नहीं जब रांची में ही वो हर इलाज संभव होगा, जिसके लिए झारखंड के लोगों को नई दिल्ली, चेन्नई, मुंबई, हैदराबाद जैसे शहरों की ओर रुख करना पड़ता है। दरअसल झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren के व्यक्तिगत और राज्य सरकार के नेक प्रयास से यह संभव होने जा रहा है। सात अक्टूबर को रांची के धुरवा स्थित स्मार्ट सिटी क्षेत्र में अपोलो मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल का शिलान्यास मुख्यमंत्री Hemant Soren के द्वारा किया जाएगा।
310 बेड के इस मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल में प्रसिद्ध हृदय देखभाल, अत्याधुनिक कैंसर उपचार, दयालु मातृ स्वास्थ्य, विशेष बाल चिकित्सा की व्यवस्था होगी। यह अस्पताल आपके जीवन के हर चरण पर आपके साथ रहेगा। भाकपा माओवादियों ने 15 को बिहार Jharkhand बंद की घोषणा की। भाकपा माओवादियों ने नक्सली जया उर्फ मनोरमा की मौत के विरोध में 15 अक्टूबर को Jharkhand बिहार बंद की घोषणा की है। इसको लेकर भाकपा माओवादी Bihar Jharkhand special area committee के प्रवक्ता आज़ाद की ओर से प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है। आज़ाद की ओर से जारी विज्ञप्ति में कहा गया है कि जया की गंभीर अवस्था में गिरफ्तारी की गई। उसी समय मांग की गई थी कि राज्य सरकार और पुलिस उनके इलाज की व्यवस्था करे, लेकिन सरकार और पुलिस प्रशासन ने इस पर ध्यान नहीं दिया। जानबूझकर पूरी प्लानिंग के तहत इलाज के अभाव में जया की हत्या कर दी गई। आज़ाद ने बताया है कि इससे पहले 8 से 14 अक्टूबर तक श्रद्धांजलि सभा का भी आयोजन किया जाएगा। 9 से 13 अक्टूबर तक रांची शहर में भारी वाहनों के प्रवेश पर रोक। रांची पुलिस की ओर से दुर्गा पूजा में सुरक्षा और ट्रैफिक व्यवस्था को दुरुस्त किया जाएगा। इसको लेकर ट्रैफिक पुलिस ने पूजा के मौके पर रांची में 9 से 13 अक्टूबर तक भारी और मालवाहक वाहनों के प्रवेश पर रोक लगा दी है। बता दें, प्रतिदिन सुबह आठ से अगले दिन सुबह चार बजे तक हर रोड पर यही व्यवस्था रहेगी। वहीं मेन रोड में भी पूजा के दौरान निजी एवं यात्री वाहनों का प्रवेश हर रोज शाम चार से अगले दिन सुबह चार तक वर्जित रहेगा। ट्रैफिक एसपी कैलाश करमाली ने रविवार को इससे संबंधित आदेश जारी किया है। साथ ही ट्रैफिक एसपी ने पूजा के दौरान श्रद्धालुओं के लिए वाहन के पार्किंग के अलावा कुछ मार्गों में वाहनों के परिचालन पर भी रोक लगाई है। बीआरपी सीआरपी को बढ़े मानदेय नहीं मिलने से निराशा। बीआरपी सीआरपी एसएस संघ ने मानदेय बढ़ोतरी होने के बाद भी इस लाभ से अब तक वंचित होने पर निराशा व्यक्त की है। संघ के अध्यक्ष कृष्णा प्रसाद ने कहा है कि काफ़ी संघर्ष के बाद बीआरपी सीआरपी के लिए मानदेय बढ़ोतरी केवल सात से आठ हज़ार रुपये की गई, लेकिन इसे प्राप्त करने से अभी सभी बीआरपी सीआरपी वंचित हैं। कारण सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन की लंबी प्रक्रिया जो अभी तक पूर्ण नहीं हो पाई है। उन्होंने कहा है कि बीआरपी सीआरपी की नियुक्ति वर्ष के आधार पर अधिकांश का सेवा काल उन्नीस से बीस वर्ष पूर्ण हो गया है। इस दौरान सभी तरह के कार्य उनके जिम्मे में हैं, लेकिन सामाजिक सुरक्षा से वंचित रखा जा रहा है। इसके विपरीत परियोजना में बीआरपी सीआरपी के समकक्ष कार्यरत कर्मियों को उच्च वेतन के साथ प्रोजेक्ट अलाउंस, मेडिकल अलाउंस और भविष्य निधि कटौती कर रही है। पश्चिमी सिंहभूम में ट्रेन बेपटरी करने की कोशिश। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले में चक्रधरपुर रेल मंडल के सोनुआ रेलवे स्टेशन के आउटडोर के पास एक बार फिर शनिवार रात को थर्ड लाइन ज्वाइंट पॉइंट संख्या 101 ए व 101 बी ज्वाइंट पॉइंट पर पत्थर रखा मिला है। पटरी पर पेट्रोलिंग कर रहे रेल कर्मियों ने समय रहते ज्वाइंट पॉइंट पर रखे पत्थर को देख लिया। इसके बाद आनन फानन में थर्ड लाइन समेत मेन अप व डाउन लाइन में रेल परिचालन बंद कर दी गई। घटना शनिवार रात करीब नौ बजकर पैंतालीस मिनट की बताई जा रही है। बता दें, सोनुआ स्टेशन के आउटडोर में फिर से ज्वाइंट पॉइंट पर पत्थर रख जाने की सूचना से चक्रधरपुर रेल मंडल अफरा तफरी मच गई है। रात में ही चक्रधरपुर रेल मंडल मुख्यालय से आरपीएफ की टीम घटनास्थल पर पहुँची व ट्रेन ट्रैक की जांच किया है। मैया सम्मान में ग्यारह सौ रुपये जोड़े केंद्र सरकार Hemant Soren. मुख्यमंत्री Hemant Soren ने Jharkhand में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा के घोषणा पत्र पंच प्रण पर कड़ा पलटवार किया है। सीएम ने कहा है कि मैया सम्मान योजना पूरे देश में समय की जरूरत है। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मांग किया है कि केंद्र सरकार अपनी तरफ से मैया सम्मान में ग्यारह सौ रुपये जोड़े और आजीवन पैसा देने का लिखित संकल्प ले। Hemant Soren ने एक्स पर पोस्ट के जरिए कहा है कि यह कितना हास्यास्पद है कि Jharkhand में महिलाओं को इक्कीस रुपये देने की बात करने वाली भाजपा की उड़ीसा सरकार मात्र आठ सौ तीस रुपये महीने केवल पाँच सालों के लिए दे रही है। जम्मू कश्मीर में भाजपा ने घोषणा की है कि वहां के हर परिवार की एक महिला को ही माँ योजना का लाभ देगी। वहीं मध्य प्रदेश में एक हज़ार रुपये जो अब शर्तों सहित बारह सौ पचास रुपये देने की बात भाजपा ने की है। मुख्यमंत्री ने पोस्ट में लिखा, केंद्र को देश के हर राज्य की हर बहन को पच्चीस सौ रुपये भेजने की योजना जल्द लागू करे। आउटसोर्सिंग कर्मियों का मानदेय तय करेगी सरकार। आउटसोर्सिंग के माध्यम से काम कर रहे हजारों कर्मियों को मानदेय समेत अन्य सुविधाओं देने की दिशा में राज्य सरकार एक बड़ा फैसला लेने जा रही है। हाई कोर्ट द्वारा दिए गए आदेश और इन कर्मियों के परेशानी को देखते हुए एक प्रस्ताव तैयार किया गया है ताकि इनके हित में नीतिगत निर्णय लिया जा सके। cm Hemant Soren की अध्यक्षता में मंगलवार को प्रस्तावित कैबिनेट की बैठक में प्रस्ताव पर स्वीकृति मिलने की संभावना है। प्रस्ताव को मंजूरी मिलते ही आउटसोर्सिंग कर्मियों के लिए सरकार नियमावली बनाने की तैयारी में है। वर्तमान में सरकार के विभिन्न विभागों से लेकर प्रखंड स्तर तक ऐसे आउटसोर्सिंग कर्मियों की संख्या इकतीस हजार से अधिक है। प्रस्ताव को स्वीकृति मिलते ही ऐसे कर्मियों को जवाबदेही तय करने, उनका शोषण रोकने और सम्मानजनक मानदेय समेत अन्य हितों में अहम फैसला लेना संभव हो पाएगा। रांची के डोरंडा के चार सगे भाई बहन समेत सात सोन में डूबे। बिहार के सासाराम में रविवार की दोपहर दर्दनाक हादसा हुआ है। यहाँ रोहतास थाना क्षेत्र के तुम्बा गांव में सोन में स्नान के दौरान सात बच्चे डूब गए। इनमें से छह की मौत हो गई। मृतकों में चार सहोदर भाई बहन हैं। चारों मूल रूप से रांची के डोरंडा के पोखरिया टोला के रहने वाले हैं। दो साल पहले यह परिवार घर जमीन बेच खिजरी में किराए में रहने लगे थे। कुछ दिन पहले गढ़वा में भी शिफ्ट हो गया था। नंदू गोड़ पत्नी और चारों बच्चों के साथ दशहरा में तुम्बा स्थित ससुराल गए हुए थे। रविवार को नंदू चारों बेटे बेटियों समेत साले के तीन पुत्रों को लेकर सोन की ओर घूमने गए। जब नंदू किसी से बात करने लगा तभी बच्चे नहाने नदी में उतर गए।
जेएसएससी सीजीएल अभ्यर्थी तेरह को लगाएँगे छात्र अदालत। मोराबादी के बापू वाटिका में जेएसएससी सीजीएल परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर अभ्यर्थियों का धरना रविवार को पाँचवें दिन भी जारी रहा। अभ्यर्थियों ने बताया है कि वे परीक्षाओं में हो रही धांधली को लेकर तेरह अक्टूबर को छात्र अदालत लगाएँगे। प्रत्येक जिले के ग्यारह छात्र जिला प्रतिनिधि के तौर पर जनप्रतिनिधियों से सवाल करेंगे। बताया है कि जेएसएससी, जेपीएससी के अध्यक्ष व सदस्य के साथ जनप्रतिनिधियों को आमंत्रित करने की तैयारी है। गढ़वा में पुलिस से भिड़े ग्रामीण हंगामा। गढ़वा के मेराल थाना अंतर्गत एनएच पचहत्तर पर बना महुआ गाँव के पास पुलिस पब्लिक के बीच देर शाम झड़प होने का मामला प्रकाश में आया है। घटना से आक्रोशित ग्रामीणों ने करीब ढाई घंटे तक सड़क जाम कर दिया। सूचना पर पहुँचे एसपी दीपक कुमार पांडे ने आक्रोशित ग्रामीणों को समझा बुझाकर मामला शांत कराया है। बता दें, एसपी ने बताया है कि मेराल पुलिस गश्ती पर निकली थी। उसी क्रम में बाना महुआ में एक युवक के साथ पुलिस की नोकझोंक हुई। उसके बाद घटना से आक्रोशित ग्रामीणों ने सड़क जाम कर दिया। उसी दौरान नगर उटारी की ओर जा रहे सांसद बीडी राम को भी आक्रोशित लोगों ने रोक दिया। उसके बाद सांसद को वापस लौटना पड़ा। सूचना पर पहुँची मेराल पुलिस लोगों को समझाने में असफल रही है। उसके बाद सूचना पर एसपी दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुँचे लोगों को समझा बुझाकर जाम हटवाया है। कल्पना सोरेन ने गुमला से किया बीजेपी पर वार। गांडे विधायक कल्पना सोरेन ने गुमला में मैया सम्मान यात्रा के दौरान बीजेपी को आड़े हाथे लिया है। यह Jharkhand है, विपक्ष सुन ले, यहाँ जुमलेबाजी वाली बातें नहीं चलेगी। Jharkhand सरकार विधानसभा में तरह तरह की नीतियाँ व योजनाएँ पास करती है और जब वह नीतियाँ व योजनाएँ केंद्र सरकार के पास भेजी जाती है तो केंद्र सरकार द्वारा उसे लागू नहीं किया जाता। इसके लिए भाजपा द्वारा पीएलआई गैंग बनाया गया है। भाजपा वाले पीएलआई गैंग को इतना एक्टिव कर दिए हैं कि जब भी Jharkhand सरकार द्वारा कोई नई योजना बनाई जाती है, चाहे युवाओं को नौकरी देने की हो, नियोजन नीति लागू करने की हो, भाजपा के पीएलआई गैंग वाले उस पर पीएलआई लगा देते हैं और उसे लागू नहीं होने देते। उक्त बातें गांडे विधायक कल्पना मुर्मू सोरेन ने रविवार को गुमला में कही है। वे गुमला के हवाई अड्डा में मैया सम्मान यात्रा अंतर्गत आयोजित कार्यक्रम को संबोधित कर रही थी। बन्ना गुप्ता को लेकर फेक न्यूज वायरल करने वाले पर पुलिस कार्रवाई। Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता को लेकर एक फेक खबर सोशल मीडिया पर वायरल है। मामले को लेकर पुलिस कार्रवाई की तैयारी कर रही है। उन पर एक महिला द्वारा यौन शोषण का आरोप लगाते हुए सिटी एसपी कार्यालय में शिकायत का पत्र वायरल हुआ। इसको लेकर सुबह से भ्रम की स्थिति थी। मामले को लेकर पुलिस ने बताया है कि ऐसी कोई शिकायत उन्हें नहीं मिली है। इस पूरे मामले की जाँच की जाएगी। पता लगाया जाएगा कि आखिर पत्र कैसे वायरल हुआ। इसके बाद पुलिस उचित कार्रवाई करेगी। रांची के सिटी एसपी राजकुमार मेहता ने मामले को लेकर बताया है कि एसपी कार्यालय में इस तरह का केस दर्ज नहीं होता है। उन्होंने कहा है कि पता लगाया जा रहा है कि इस पत्र का सोर्स क्या है और यह आखिर कैसे वायरल हो रहा है।
सेविका सहायिका हड़ताल पर आंगनबाड़ी में लटके ताले। जिले के सत्रह सौ बानवे आंगनबाड़ी केंद्रों पर शनिवार से ताले लटक गए हैं। हड़ताली सेविका सहायिकाओं ने आंगनबाड़ी केंद्रों पर ताला जड़ दिया है। आंगनबाड़ी वर्कर कुल आठ सूत्री मांगों को लेकर हड़ताल पर चले गए हैं। बता दें, शनिवार को जिला मुख्यालय के अशोक स्तंभ पर आंगनबाड़ी वर्करों ने धरना दिया। प्रदर्शनकारी नेताओं ने बताया है कि कुल आठ सूत्री मांगों को लेकर वे अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। इसमें सरकार के द्वारा मानदेय संबंधी वादा खिलाफी भी शामिल है। मालूम हो कि हड़ताल के पहले आंगनबाड़ी वर्कर के द्वारा चार दिन पहले जिला मुख्यालय व महंगामा में मशाल जुलूस भी निकाला गया था। धन्यवाद।